कि आबिएज तो कर दो हम कळल कर रहे थे विराम चीन के हमने दिन चीन क्या थे विराम अल गच विराम और अर्धविराम पून विराम जब एक कूरा संटेंस सब्सक्राइट होता है उसके पीछे जो हम जंड लगाते हैं उसे हम कूर्ण विराम कहते हैं किसी तरह अल्प विराम जो होता है जब हम शब्दों के बीच थोड़ा सा विराम देना चाहते हैं थोड़ा सा पॉस देना चाहते हैं तो हम अल्प विराम का इस्तेमाल करते हैं अब अर्द विराम वो होता है जब दो संटेंसिस दो वाक्यों के बीच में हम देना चाते हैं, सुबह हो गई, सूरज उग आया है, यहाँ पर हमने शब्दों के बीच में विराम दिया था, तो हम इसको क्या कहते हैं, अल्प विराम, यहाँ हमने पूरे वाक्यों के बीच में और दूसरे वाक्यों के बीच में विराम दिया है, सुबह हो गई है, सूरज उगाया है, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, अर्ध विराम, ठीक है, जो वाक्यों आपस में रिले यह आपने कोपी में लिखने हैं साथ में इचन भी लिखने प्रश्न वाचक के लिए इस Kund केसे हो ता है इस तरह और इसके नीजे ये वह सब को पता है जब भी हम कोई प्रश्न पूछते हैं तो उसके पीठे प्रश्न की पहचान ही इस शी से होती है जहां यह साइन लगा हो उसे प्रश्ण वाचा कच्छिन लगा हो तो हम इस्सिमाल करते हैं कि यह प्रश्ण पूछा जा रहा है आप क्या कर रहे हैं कि अब प्रश्ण केबल क्या क्यों किसको से ही नहीं पूछा जा सकता कोई जा रहा है अगर मैं पूछ कहती हूं आप जा रहे हैं और पीछे प्रश्ण चिन लगा देती हूं तो इसमें मैंने क्या कहां किसको का इस्तेमाल नहीं किया लेकिन शिरफ इस चिन लगाने से ही हमें पता चलता है कि मैं प्रश्ण पूछ रही हूं अगर मैं पूछूं आप जा रहे हैं तो उसके प्रश्ण चिन से हमें पता चलता है कि यह प्रश्ण है प्रश्ण का पता क्या क्यों किसको से नहीं चलता प्रश्ण चिन से पता चलता है ठीक है प्रश्न चीन सबको पता चलिया उसके बाद है विसमे बोधक विसमे बोधक चिन यह क्या होता है साइन ओव एक्स्लामेशन इस तरहां जिसमें हम सुख दुख और खुशी और गमी वाले भाव जो है वह बताते हैं ठीक है जैसे है मैं गिर गई मैं मरी या मैं गिर गई है मैं गिर गई वाह कितना सुंदर पूल है कितनी गर्मी है है था किया हुआ अपने इंगलीश में भी आपको पता है साइन ओफ एक्सलामेशन पता है कि नहीं पता है कि हम सुख दुख के भाब प्रकाट करें हैं उन्हें हम क्या कहते हैं विसमे बॉदखक जब हम अजानक से हैरान हो जाए जब अजानक से दुख हो जाए ठीक है जब अजानक से खुशी हो जाए वाग इतना सुंदर्ड रिश्य है हुफ कितने गर्मी है हाइ राम में मर गई कोई इसमें बोध के हैं तो इस्लेक दिया तो कि यह इजी है इसलिए मैंने विसमें बोदक लिखा है अब अगला है योजक चिन योजक चिन क्या होता है छोटा हाइफन यह हम कैसे इस्तिमाल करते हैं शब्दों के बीच में जो ऑपोजिट्स वर्ड हो या एक जैसे शब्द हो ठीक है उनके बीच में हम योजक इस्तिमाल करते हैं जैसे सुख दुख है ना सुख दुख अब मैं कहूँ गंबले में लाल लाल टमाटर लगे थे तो यहां पे भी लाल लाल इस तरह हां सुख दुख शब्दों के बीच में वो ऑपोजिट शब्द भी हो सकते हैं पुन्रवर्ती शब्द भी हो सकते हैं जिनका आपस में संबंध हो जोची उठते बैठते चंद्रमुख इस तरह यहां पे शब्दों के बीच में जो योजब टिन यहां तो वह दो वर्ट कर आगर वो दो वर्ट स्हिमिलर मीनिंग हो तो हमें योजक चिन्ड लगाएंगे ना बिल्कुल बेटा या एक जैसे वर्ड जिनको आपको उन्रावर्ट शब्द होते हैं या जो प्रस पर एक दूसरे से संबंध बताते हूं या जैसे चंद्रमुक तो इनके बीच में भी योजक लगता है जिसमें कंपैरिजन की जाए चंद्रमा के समान है उसका मुख चंद्रमुक नील कमल कमल जो है वो नीले रंग का है तो इस तरहां उनमें भी क्या लगता है जो सिमिलेरिटी हैं उनमें भी योजक लगता है अब निर्देशक चिन निर्देशक चिन क्या होता है बड़ी डंडी जो हम वाक्या शुरू करने से पहले लगाते हैं ठीक है उसे भी हम निर्देशक कहते हैं जब कोई निर्देश दिया जाए या जब हम टाइटल लिखते हैं किसी चीज का एवाम हाँ एक मिनट बेटा कि अगर आपको समझ में आगया है तो नोट करने की जुरूत नहीं है अगर आपको इसमें कंप्लिकेटेड लगता है कुछ कि आपको बाद में समझ में नहीं आएगा तो आप इसको साथ में लिख सकते हैं आपकी बुक में बहुत सारे उधारन दिये गए हैं तो समझने मे जो टाइम है वो लगाएं लिखने में टाइम ना लगाएं क्योंकि अपकी बुक में बहुत सारे उधारन दिये हैं कोई ऐसा नहीं है जब आप खोलेंगे तो आपको मेल जाएंगे तो इससे जरूर आपने लिखना है यह चार्ट जुरूर बनाना है पून विराम इस तरह अल्प विराम इस तरहां लिखना है अर्द विराम इस तरहां लिखना है प्रश्न वाचक यह पूरा चार्ट बनाना है ठीक है बारां के बारां का थे थे निर्देशक चिन बेचिन होते हैं अपने आपको मुट भी कर लो कि निर्देशक चिन बेचिन होते हैं जब कोई हम बाक्य शुरू करते हैं या किसी को कुछ निर्देश देना हो तब निर्देश मतब आग्या देनी हो तो वहां पर इस चीज का इस्तेमाल होता है निर्देशक चिन का इस्तेमाल होता है दूसरा किसी चीज के बारे में क्ल टेलिविजन या कंप्यूटर लाब और हानिया लाब और हानिया इस तरहां लिखते ना तो इसमें जो चिन आता है वो कौन सा चिन है निर्देशक चिन और इसमें मैं कह रहे हूं कि हम जब किसी को अध्यापक ने कहा अध्यापक ने कहा उसके बाद निर्देशक चिन लगाकर तुम चले जाओ तुम चले जाओ तुम चले जाओ तब इसका इस्तेमाल होता है हां जी सावे बोले कि तुल्णा कर रहे हों वो शब्द आते हैं या एक जैसे शब्द आते हैं निर्देशक चिन में संटेंसिस के आगे लगता है जब बाद चिन रखास तरी उसके बाद देशक चिन उसके बाद जय जवान जय किसान इस माम अब यह पहले बाले लिख लिए और अहिए हैं को रब कर दूँ यहां जो बैठेंस अभी कि इतने होगे साथ बारा करने हमने कि निर्देशक चिन के बाद हम करेंगे उद्रन उद्रन चिन चीक है उद्धरन यह क्या है कॉमाज इन्वर्टर्ड कॉमाज लिखते हो ना आप इस तरह इस तरह या इस तरह इस तरह सिंगल होते हैं और डबल कॉमाज होते हैं राइट उद्धरन चिन चिन कॉमाज होते हैं जैसे उद्धारन यह है रामधारी सिंग दिनकर दिनकर को हम कॉमा में लिखेंगे एक प्रसिद्ध कभी है क्यूंकि दिनकर उनका नाम मशूर है पूरा नाम किसी को नहीं पता रामधारी सिंग दिनकर की कविताएं दिनकर एक प्रसिद्ध कभी है उसी तरह डबल कॉमाज कहा लगते हैं जब आप कोई डायलोग बोलते हैं उसने कहा अब यहां पर कहा निर्देशक चिन और उसके बाद इंवर्टेड कॉमाज इसको हम क्या कहते हैं फुद्रन चिन मुझे भूख नहीं है नहीं है कॉमाज इण वर्टेड कंस को हम क्या कहते ह ben यह तो इजी है आपको सहँ प्ता है जब आफ डायलोग लिखते हैं तो हम इंवर्टेड कंस में लिखते हैं इन इनl वर्टेड को हम क्या कहते हैं उद्धरान चिं aur rapid कि उद्रन के बाद कोश्टक कि विवरण का क्या मतलब होता है कि किसी को पता है विवरण का मतलब वैक्याविस्तार explanation उसे हम क्या कहते हैं विवरण जबन किसी चीज के बारे में एक्स प्रेंड दर एक्सेलेन करते हैं किसी चीज़ को तो वह क्या होता है विवरण थेंड क्या होता है इस तरह लिखते और यहां पर दो बिंदू इस तरह अब विवरण क्या है राजा दश्रत के तीन पुत्र थे राजा दश्रत के तीन पुत्र थे अब इनका विवरण देना हो तो मैं इस विवरण चिन का इस्तेमाल करूंगी और फिर लिखूंगी राम लक्षमन भर्त शत्रुगन बिल्कुल बिल्कुल ठीके मतलब राजा दश्रत के तीन पुत्र थे उनका आगे मैं विवरण दे रही हूं विस्तार से आपको उसके बारे में बता रही हूं ठीके एक्स्प्लेन कर रही हूं कौन-कौन से राम लक्षमन बरत शत्रुगन इसी तरह संग्या के पांच वेद हैं कि अब इन वेदूं का एक्स्प्लेन करने के लिए मैं विवरण चिन दूंगी विवरण चिन होता है एक्स्प्लेन सेम इस तरह ही व्यक्ति वाचक जाति वाचक सो ओन जो आप आगे लिखेंगे भाव वाचक समूद रव्य वाचक ठीक है जी विवरण समझ में आ गया है जब हम किसी चीज को एक्स्प्लेंग करते हैं गीता के अध्याएं हैं फिर उनको इस तरह तो आगे नाम लिखे जाएंगे कि यह नीचे जगा है विवरण के बाद है है ना चलिए जी कोश्ठक पोश्ठक क्या होते हैं ब्रैकेट्स पोश्ठक क्या होती है ब्रैकेट्स हिंदी में इस तरह की ब्रैकेट्स होती है यह किसलिए हम करते हैं pewast product अबम हम कोई भाव दरशाना चाहते आप नाटक पढ़ते हैं कहानी पढ़ते हैं अगर नाटक में आपको सामने वाले का भाव पता ना चले को आपको पील नहीं आएगी कि यह क्या चल रहा है अगर नाटक में लिखा गया है उसने उसे देखा तो हमें क्या समझाएगा कि उसने उसे देखा अगर हम ब्रैकेट में लिखते हैं गुस्टे से तो हमारे दिमाग में क्या आता है उसने उसे देखा गुस्टे से मतलब भाव जो था वो क्या था गुस्टे वाला भाव दर्शाने के लिए हम कोश्टक का इस्तेमाल करते हैं, ब्रेकेट का इस्तेमाल करते हैं, कहानियों में आपने चेप्टर पड़ा होगा पापक हो गए, पड़ा है न सबने, पापक हो गए जो नाटक है, एक आंगी है, उसमें देखो, बहुत सारी जगा कोश्टक का इस क्योंकि अगर हम नाटक खेलते हैं सामने सामने करते हैं आप मेरे सामने बैठे हो मुझे गुष्टे का भाव दर्शाना है यह समयल करूंगी और विस्टों सब को पता चल जाएगा कि मेरा जो भाव है वह सी का है लेकिन जब हम कोई चीज पढ़ रहे हैं नाटक पढ़ रहे तो उसने चुपके से मूझ उधर किया हसते हुए जब यह हसते हुए आएगा तो वह हम कहां लिखेंगे lotta इसने मुँ उधर किया हस्ते हुए हस्ते हुए हम प्रैकेट में लिखेंगे क्योंकि हम नाटक की तील ले रहे हैं जो सामने नाटक दिखाई देता है वो तो एक्स्प्रेशन से पता चलता है लेकिन जब हम नाटक पढ़ते हैं तो वहां एक्स्प्रेशन कहां पता चलते हैं ब्रैकेट में जो लिखा जाता है वो एक्स्प्रेशन्स होते हैं समझ रहें आप मेरी बात कि नहीं समझ आ रहें जैसे अध्यापक ने उसे देखा उसे देखा तो अब हम इसमें ब्रैकेट में कर देंगे गुस्से से और चिलाया कि क्योंकि यहां तक अध्यापक ने उसे देखा हमें कुछ समझ में नहीं आ अगर ब्रैकेट में हमने गुस्से से लिखा है इट मीन्स कि हमारा एक्स्प्रेशन यह है कि अध्यापक जो है उसे गुस्से से देखेगा तो भाव प्रकट करने के लिए और एक्स्प्रेशन प्रकट करने के लिए हम कोश्टक का इस्तेमाल करते हैं और ज्यादा तर इस्तेमाल कहां होता है नाटकों में या एकांगियों में कि एक कौन सा चोड़ा है कि विवरंचिन हो गया निर्देशक योजक फुद्रन हो गया तो दो ही और हुए कौन सा चोड़ा मैंने बारा करवाए हैं सब को एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस हो गया है यहां तक है ना कोश्टक तक और ग्यारा और बारा दो रहते हैं ठीक है ठीक है कि यहां तक बेटे आपको समझ में आ गया है आगे बड़े कोस्टर के बाद हम करेंगे हमने सिरफ बारा करने है आपके बुक में ज्यादा दिये गए है लेकिन हम बारा ही करेंगे जो आपके समझ में इसली आदा आ अब है हंस्पद चिन यह जिसको हम तुरूटी पूरा चिन कहते हैं हंस्पद चिन या तुरूटी पूरक चिन तुरूटी का मतलब क्या होता है गलती जब हम कोई संटेंस गलत लिख देते हैं इसका साइन कैसे आएगा इस तरह जब हम कोई चीज गलत लिख देते हैं तो हम उसे सुधारने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं इसे हम क्या कहते हैं हंस पचिन या तुरूटी पूरक चिन कैसे कि आप भी घर आएगा अगर मैं यहां कहूं कि मैं भूल गई हूं मैं उसे यह कहना कि मेरे घर आएगा तो हम यहां पर यह आप भी घर आएगा हमारा भी लिखना चाहतीति आप भी हमारे घर आए अब जगह नहीं है चुकि आगे मेंने बहुत सारा कुछ है संपरोस के लिख दिया है जगह मैं क्या करोंगी इस तरह भाओ हमारे कि लिखते हो ना आप भी बिल्कुल राइट यही होता है तो आप भी हमारे गर आएगा जब हम संटेंस करते हुए कोई important शब्द छोड़ जाते हैं या भूल जाते हैं तो क्या होता है गल्सी हो जाती है उसको सुधारने के लिए हम इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं और उपर शब्द लिख देते हैं जिससे जो पढ़ने वाला है उसको पता चल जाता है कि यहां पर पहले क्या आएगा हमारे आप भी हमारे घर आएगा अबाटिट पीटे त्रुटि पूर्वक्चिन क्या होता है जब हम लिखने में गलती कर देतेजिया चोड़ देते हैं तो उस शब्द को लिखने के लिए हम एसी इस्तेमालJack Weber और उस माला है इस बाने वाला है इस बाख्ये लिए समझा आएगं कि यहां आएगा हमने भी जाना था अब यहां पर मैं क्या लिखना भूल जए हूं बजार तो मैं इस तरह से करूंगी हमने भी बाजार जाना था लास्ट है बेटा लाघव चिंद लाघव का मतलब होता है लगू अब आप पुछेंगे लगू का क्या मतलब होता है पता है किसी को लगू का मतलब चुटा चिक है दीर्ग क्या होता है बड़ा लगू मतलब चुटा थीक है तो लाघव चिंद इसे हम लगू चिंद भी बोलते हैं जब बड़े अक्शज को चोंड़ा करके लिखना हो तो लगू को चिंद का इस्तिमाल करते हैं ये बिंदी की तरह होता है जैसे आप में ब चोटा करके लिखना चाहें तो हम रहां लिखेंगे और यह जो बिंदु हम लगाते हैं इससे हम क्या कहते हैं लागव में लागव चिन जब बड़े शब्द को चोटा बर करके लिखना हो तो हम लागव में इनका इस्तेमाल करते हैं इसी तरह अगर पंडित लिखना हो तो हम सिरफ के उपर यह लगा देते हैं तो समझ आ जाता है कि यह क्या लिखा है पंडित किसी तरह अक्षर के भी होते हैं डाक्टर आर एस रामा मूर्ती चाहें उनका नाम कुछ हो आर एस सर्वपली राधा मूर्ती हो तो वो क्या होता है डाक्टर यह मतलब आधा आर एस यह आर और एस उनके नाम के वो पूरे अक्षर हो सकते हैं इसी तरह डाक्टर पूरा है ठीक है तो जब हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं तब हम लागव चिन का इस्तेमाल करते हैं जो एक बिंदू के रूप में होता है जब एक्सपैंड शब्दों को छोटे शब्द बनाना हो छोटे रूप में इस्तेमाल करना हो तो हम लागव चिन्नों का इस्तेमाल करते हैं अब जल्दी से एक एक्सेसाइज में दे रही हूं गौरिश हाँ बेटा पूछें यह मैं कि अपने छेंप आपय आपने लागव चैनद डालये मैं यह बच्चे तो इस्ता आगे डाला है मैंने उस्तारा लिए तो इसलिए कंफ्यूजन है यह लोग इस तरह कर देते हैं पंडित के उपर नहीं सर के उपर लागर चिन अभी नहीं लगता तो कि माम थैंक यू मैम एक अपने आप करोगे आपको सेंटेंसिस दे रही हूं उसमें आपको विराम चिन लगाने हैं खोड़ देते हैं कोई संटैंस लिखते हुए अचानक से हम कोई शब्द छोड़ देते हैं और उसके आगे हमारे पास वाइटणर भी नहीं है उसके आगे हमने बहुत सारी लाइने भी लिख दी हैं कि हम रभातर के अग्ली लाइन में लिख दें तो तो क्या होगा कि हम उस शब्द को इस तरह हम चेन लगा कर घ्लाथ की कहते हैं यह तुरुटी पूरक्चेन कहते हैं ओके? यस माम इसके लिए मंडे को जब भी आपकी क्लास होती है अगर मैं दुबारा आई तो मैं आपको इसकी एक्सेसाइज करवा दो ठीक है? नहीं तो मैं आपको इसकी एक्सेसाइज करवा दो